हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं CUET की। CUET में जिन स्टूडेंट्स के कट ऑफ में मार्क्स कम आए हैं, लाइक रियली कम आए हैं, तो वो उनको एडमिशन मिलेगा या नहीं मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा बात चर्चा में है। लेकिन हम यहाँ आपको दिखाने वाले हैं कि किस तरह CUET में जो लो परसेंटाइल मार्क्स आए हैं उनका भी एडमिशन हो रहा है, उनके भी नाम आए हैं लिस्ट में, क्योंकि कट ऑफ बहुत ही लो गई है इस बार, काफ़ी लो गई है कट ऑफ। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर यूनिवर्सिटी में गई है। ये मैंने आपको त्रिपुरा यूनिवर्सिटी आपके लिए ओपन की है, जो कि एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, accredited B plus plus grade by NAAC है। तो आप यहाँ से इसको देखेंगे, मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगी, उन्होंने CUET की लिस्ट, मेरिट लिस्ट पब्लिश करी है, तो आपको मैं आपको वो दिखाना चाहूँगी। एक मिनट। सो, यहाँ पे मैं आई हूँ उनके नोटिफिकेशंस पे, जिसमें यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे ये लिखा हुआ है कॉमर्स इनके काफ़ी गए हैं। अगर हम CUET में कोर्सेज़ की बात करें तो उनका कॉमर्स भी गया, तो हम अभी इनका देखते हैं। First merit list for admission to IMD in commerce program. तो ये फर्स्ट मेरिट लिस्ट है। मैं यहाँ व्यू डाउनलोड पे क्लिक कर रही हूँ और यहाँ पे देखिए आप, ये CUET score percentile में दिया हुआ है फर्स्ट थिंग। और यहाँ पे देखिए स्कोर कैसे शुरू हो रहा है, ये अनरिजर्व्ड लिस्ट में है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ भी है जिस, तो ये स्टार्ट हो रहा है 96, 93, 90, 88, 87, 85, 84, 81, 80, 78, 75, 74, 73, 64, 63, 53, 50, 44, 27 एंड 21। यहाँ पे आया है, सॉरी ये सेवेंटी फाइव तक गया है अनरिजर्व में लास्ट। और एसटी की बात करें तो 74 से स्टार्ट होके 21 पे आके रुका है। 21, can you believe it. तो लो परसेंटाइल वालों के भी एडमिशन मिलेगा, बस उनको क्या करना है, उनको जो टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको नहीं घेरना है, क्योंकि उनका कट ऑफ लिस्ट ज़्यादा जा सकता है। ये भी एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, but it doesn't come in top 10 universities. अगर आप DU, JNU, AMU, Jamia को ही टारगेट करेंगे तो फिर आपके लिए एडमिशन लेना मुश्किल हो जाएगा। बट आप बाकी यूनिवर्सिटीज़ को भी देखें तो आप वहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं, या फिर स्टेट यूनिवर्सिटीज़ को। अगर आप अब यहाँ पे एससी लिस्ट की बात करें तो देखिए 65, 46 और 35 की है। ओबीसी में सिक्सटी फाइव है और ईडब्ल्यूएस लिस्ट में एक सेवेंटी फोर है और एक थर्टी एट है। तो लोवेस्ट जो गया है that is twenty one and जो हाईएस्ट गया है that is ninety six. तो कहाँ नाइन्टी सिक्स और कहाँ ट्वेंटी वन, तो कट ऑफ नीचे भी आई है और उनका एडमिशन भी हुआ है। सो, आपको बस इतना ही बेसिक ये बताना था। इसके अलावा मैं आपको इकोनॉमिक्स का भी दिखा देती हूँ, ऐसा नहीं है सिर्फ ये कॉमर्स में है, इकोनॉमिक्स का भी है। First common merit list for counselling of for IMD program, इसका भी मैं आपको दिखाती हूँ।
इसमें देखिए ये भी है, यहाँ पे 99 से स्कोर स्टार्ट हो रहा है, then 98, 97, 96, 95, 94, 92, 90, 89, 88, 87, 85, 83, 82, 81, 80, ठीक है। Then again 79, 78, 77, 76, 75, 74, 73, 72, 71, 70, 69, 68, 67, 66, 65, 64, 63, 62, 61, 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51। ये तो काफ़ी लंबी है वैसे तो, बट मैं आपको लास्ट में बताती हूँ कि लास्ट में ये लिस्ट कहाँ तक पहुँच रही है। ये लिस्ट जा रही है इसके बाद लास्ट ट्वेंटी, ट्वेंटी वन लास्ट थी, ये टू फिफ्टी स्टूडेंट्स पे ट्वेंटी पे आके रुकी है ये लिस्ट। तो आ, जिन बच्चों की लेस मार्क्स आए हैं उनको भी ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। बस ये है कि वो बाकी यूनिवर्सिटीज़ में अगर उन्होंने फॉर्म फिल किया है और अगर अभी भी फिल कर सकते हैं तो फिल करें और वहाँ पे एडमिशन लेने की कोशिश करें। सिर्फ चार पांच यूनिवर्सिटीज़ का ही टारगेट ना रखें, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि B H U, A M U, Jamia, D U, J N U, इन सब में हाईएस्ट कट ऑफ ही ले जाए, बट लेकिन बाकी यूनिवर्सिटीज़ में कट ऑफ लो भी जा रही है। हाईएस्ट कट ऑफ मतलब ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ नाइन्टी तक ही लेंगे, जाएगी उसके नीचे, बट इतना लो जाना, लाइक ट्वेंटी ट्वेंटी वन जाना, it is not possible कि वो जामिया में, ए एम यू में, बी एच यू में इतना लो जाए। बट मे बी हो भी सके, बट मुझे अभी जितना मैं देख रही हूँ उतना पॉसिबल नहीं लग रहा है वहाँ पे। तो इसीलिए आपके बेटर यही होगा कि आप थोड़ा रिस्क लें और ऐसी यूनिवर्सिटीज़ में भी ट्राई करें। That's it for the video, thank you.